पब्लिक टीवी आपकी आवाद किया गया अहजीत कारेकरं में तीन प्रकार के संबान दिये गए जिसमें मात्र शक्ति, राष्ट भक्ति संबान जिसमें देश की रक्षा करते हुए जो वीर सहनिक वीर गति को प्राप्थ हुए हैं उनका पुन्हे ऐस्मरण करते हुए उनके पूजने परिवार की माता बहन बेटी को ये सम्मान प्रदान किया गया तो वहीं राष्ट सेवा सम्मान रहा जिसमें देश की सरहद पर राष्ट की रक्षा करने गए वे सैनिक जिनकी सेवा अयूपूर होने के पस्चात घर लोटे हैं ऐसे वीर सैनिकों को उनके समयदान के लिए राष्ट सेवा सम्मान से सम्मानित किया गया राष्ट गौरक्षक गौरव सम्मान से सभी को सम्मानित किया गया वर्तमान परिदरश्य में देश की सीमाओं पर देश की रक्षा का संकल्प लिए कार्य कर रहे वीर सैनिकों को राष्ट रक्षक गौरत संबान से संबानित किया गया आयोजन के अंतरगत राष्ट भक्ति के जन जागरन के उद्देश से राष्ट और सैनिकों को समर्पित सांस्कृति कारेकरम किये गए जिसमें प्रसिद्ध गाई का प्रीती दत्ता लखनव और गायक प्रसून मिश्रा चंदोसी द्वारा देशबक्ती गीतों की प्रसूती दी गई नगर चंदोसी के प्रतिभावान गिटार वादक अरपित सिंग द्वारा गिटार से देशबक्ती के स्वर निकाले गए गायन और वादन की ख्षेत्र में उपलब्धियों के लिए इने स्वर साधक सम्मान से सम्मानित किया गया देश में प्रसिद्ध और प्रतिष्टित लवकुष डांस अकेडमी की प्रतिभवान छात्राओं दोरा राष्ट और सैनिकों को समर्पित नरत्य किये गए नरत्य की इस विधा के लिए इने नत्राज नरत्य सम्मान से सम्मानित किया गया कारेक्रम में मुख्य रूप से राष्ट सम्मान जन जागरण के लिए आमंत्रित प्रसिद्र राष्ट कवी नरेंद्र अटल मद्ध प्रदेश अपनी वीर रस की कविताओं से राष्ट वंदना और सैनिकों के शौरय पराक्रम के बलिदान पर कविताओं सुनाई कार्ण जोब चांगे में अपनिया रहे को आन्मान में ऐसे तो यह हमारा अखिल भारती वहषिक ऐडरेशन महिला इकाई का चंदौसी का शबत गृहर समारो है लेकिन जो पुल्वामा टैक हुआ था तब से हमारे मने था कि हम शरीदों के लिए और सेमिकों के लिए कुछ करें तो हमने अपने इस जो शहिपतग्रातसं मारो यह फूरा सेमित किया है और इसमें हमने उन सेनिकों को रास्ट सेबा सम्मान दिया है जिन्होंने अपना पूरा जीवन जो है अपने देश के लिए समर्पित कर दिया और कुछ लड़ाईयां भी लड़ी उन्होंने अमरे जो बीच में कुछ अपने जो पूलवामा अटेक हुआ था तब से मेरा मन बहुत ज़्यादा व्यथित था इस घटना को लेके और मुझे लगा इतने सारे सेनिक जो एक साथ शहीद हुए मेरा दिल एकदम चीतकार कर रहा था और तब ही से मैंने यह सोचा था कि हम सेनिकों के लिए कुछ करेंग तो बस ढूंड रही थी कि मैं क्या मौकर ढूंड रही थी कि मैं क्या करूं कब करूं तो अब यह शबत प्रहंड समारो जब हम लोगों ने निर्दारित किया करना तो तब ही मैंने सोचा कि यह कारिकरम पूरा सेनिकों को में समर्पित करूंगी